Crypto मार्केट के अंदर फियर और ग्रीड इंडेक्स इस समय पे यहाँ पे 66 के ऊपर आ चुका है, यानी कि काफ़ी लोग इस समय पे लालच में यहाँ पे आके बैठे हुए हैं क्रिप्टो मार्केट के अंदर। उसके अलावा Fomc Meeting यहाँ पे 21 और 22 ऑफ मार्च को होनी है, जिसका इम्पैक्ट ऑल ओवर वर्ल्ड की मार्केट पे एंड स्पेशली क्रिप्टो मार्केट के ऊपर हमें डायरेक्टली होता हुआ यहाँ पे दिखना है। तो क्या एक्सपेक्टेशन है इस मीटिंग से, साथ ही साथ हम क्या इस समय पे ट्रेड कर सकते हैं जिससे हम बड़े लॉस से बच सकें और एक अच्छा प्रॉफिट बना पाएँ, वो आज की वीडियो के अंदर हम डिटेल में यहाँ पे समझेंगे। तो वीडियो को जल्दी से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिए एंड लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन हम करने वाले हैं। आने वाले लगभग एक वीक का देखेंगे कि क्या अपडेट यहाँ पे है मार्केट को लेके। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं न्यूज़ के बारे में। अब जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे, यहाँ पे यूएस के अंदर जो बैंकिंग सिस्टम के अंदर कोलैप्स हमें देखने को मिला है, जो प्रॉब्लम यूएस फेस कर रहा है, उसके वजह से काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी यहाँ पे बन गई है। जो फेडरल की मीटिंग होती है जहाँ पे इंटरेस्ट रेट हाइक यहाँ पे थी, लगातार होती थी इंटरेस्ट रेट हाइक, इस बार फिफ्टी बीपीएस के हिसाब से होनी थी। काफ़ी लोगों ने मान लिया है कि वो इंटरेस्ट रेट हाइक या तो नहीं होगी एंड होती है तो ट्वेंटी फाइव बीपीएस के हिसाब से होगी। अब मार्केट ऑलरेडी एक्सपेक्ट करके चल रही है या तो ट्वेंटी फाइव बीपीएस का या फिर ना होने का। तो ऐसे में अगर 50 बीपीएस के हिसाब से इंटरेस्ट रेट हाइक होती है 21 या 22 ऑफ मार्च को, तो ये तो तय है कि मार्केट के अंदर एक सडन क्रैश वहां से हमें देखने को मिल जाएगा एंड जिसका आप फायदा उठा सकते हो तब अगर आपकी शॉर्ट पोजीशन वहां पे ओपन होगी तो। तो आपको उसके लिए यहाँ पर तैयार रहना है। अब मैं कैसे प्रॉफिट बनाना है वो भी अभी समझाऊंगा। फिलहाल हम जो एक्सपेक्टेशन है उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो 21 और 22 को दो दिन Fomc Meeting यहाँ पे चलेगी, जहाँ पे बेसिकली डिस्कशन करा जाएगा डिटेल में कि आने वाले टाइम के अंदर 2023 के अंदर पूरा क्या फाइनेंशियल सिस्टम चल रहा है, क्या यहाँ पे बेसिकली इकोनॉमी को लेके यहाँ पे इनकी फ्यूचर प्रिडिक्शन है एंड आने वाले टाइम में यूएस के अंदर किस हिसाब से फाइनेंशियल कंडीशन यहाँ पे देखी जा रही है इस ईयर के अंदर। वहाँ पे ये भी डिस्कस करेंगे कि इंटरेस्ट रेट हाइक लगातार करनी है नहीं करनी है, कब तक करनी है, बैंकिंग सिस्टम को लेके क्या अपडेट है, हो सकता है इंटरेस्ट रेट हाइक रोकने की भी यहाँ पे बात करें। तो इसलिए ये मीटिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे हो जाती है। अगर आप देखोगे यहाँ पे वेबसाइट के ऊपर मेंशन भी है, यहाँ पे टाइम मेंशन है 2 P M E T Eastern time के हिसाब से बेसिकली 2 पी एम पे यहाँ पे होनी है, जो कि अगर इंडियन टाइम में आप कन्वर्ट करके देखोगे गूगल पे तो शायद यहाँ पे साढ़े ग्यारह बजे दोपहर के टाइम होता है, सुबह के टाइम साढ़े ग्यारह बजे का टाइम होता है। वो होनी है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च को। यहाँ पे जो अनाउंसमेंट आएगी फेड, फेड जो रेट हाइक कर रहा है वो कितना यहाँ पे कर रहा है। अब मैंने आपको बता दिया बहुत सिंपल वे में कि अगर ट्वेंटी फाइव बीपीएस के हिसाब से आती है तो मार्केट के अंदर एक रेंज मूवमेंट आएगा क्रिप्टो मार्केट के अंदर, एंड अगर यहाँ पे फिफ्टी बीपीएस आती है तो मार्केट के अंदर एक करंट एकदम से सडन डंप हमें देखने को मिलेगा। एंड अगर इंटरेस्ट रेट हाइक नहीं होती है इस Fomc Meeting के अंदर तो मार्केट कंटिन्यू यहाँ पे पंप करेगी। अब मेरी एक्सपेक्टेशन क्या है वो भी आप समझ लो। मेरे हिसाब से शायद ट्वेंटी फाइव बीपीएस की हाइक हमें देखने को मिले, क्योंकि लो-, उन लोगों को फेडरल को बेसिकली एक तो इन्फ्लेशन को भी डाउन लेके आना है, साथ ही साथ उनको देखना है कि बैंकिंग सिस्टम भी उनका कोलैप्स ना करे, तो वो फिफ्टी बीपीएस की हाइक ना करके ट्वेंटी फाइव बीपीएस हाइक यहाँ पे मेंशन करेंगे या हो सकता है बिल्कुल ही ना करें। फिफ्टी बीपीएस शायद ही यहाँ पे करें, क्योंकि उनको बैंकिंग सिस्टम को भी देखना है। फाइनेंस यहाँ पे इंटरेस्ट रेट हाइक के चक्कर में वो बैंकिंग सिस्टम को अपने तबाह नहीं कर सकते। दूसरा रीजन ये भी है कि फियर और ग्रीड अगर आप क्रिप्टो का इस समय पे देखते हो तो वो 66 के ऊपर यहाँ पे चल रहा है, जो कि काफी ज्यादा यहाँ पे दिखाता है कि लोग ग्रीडी हैं। एंड जब मैंने आपको बताया था लोग लालच में होते हैं, उस समय सबसे अच्छा टाइम होता है प्रॉफिट बुकिंग का। जब ये सिक्सटी सेवेंटी के ऊपर दिख रहा हो ग्रीड तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। जब ये फिफ्टी के फोर्टी के थर्टी के नीचे चले जाता है वहां पे बाइंग आपको करनी चाहिए पार्ट्स के अंदर। ये सबसे बेस्ट है तरीका जिसमें हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब आ जाते हैं हम टेक्निकली चार्ट्स के ऊपर और देखते हैं किस तरीके से हमें ट्रेड करना है और प्रॉफिट कैसे बनाना है एंड लॉस से कैसे बचना है। तो एक तो बहुत ही सिंपल सी स्ट्रेटजी है कि अगर आपको यहाँ पे शॉर्ट करके प्रॉफिट बनाना है तो आप नॉर्मल सा बिटकॉइन को शॉर्ट कर सकते हो। आपका स्टॉप लॉस जो रहेगा वो यहाँ पर रह सकता है twenty nine thousand one hundred dollar के आसपास। इवन आप इसके थोड़े से ऊपर भी स्टॉप लॉस को रख सकते हो ताकि आप थर्टीन थाउजेंड डॉलर का जो एरिया है वो भी यहाँ पे खेल लो। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर यहाँ पे फिफ्टी बीपीएस बाई चांस बढ़ा देता है, इंटरेस्ट रेट बढ़ जाते हैं फिफ्टी बीपीएस के हिसाब से, तो जो क्रैश आएगा वो काफी बड़ा यहाँ पे होगा। इवन हम ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर तक का डायरेक्ट डंप भी देख सकते हैं, जो कि आपको शॉर्ट रेट से बहुत मोटा सा पैसा यहाँ पे छाप के दे सकता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अगर आप एक ट्रेड लेके यहाँ पे सिर्फ अगर आप शॉर्ट करके बैठ जाओगे और मार्केट ने मान लो यहाँ पे फिफ्टी बीपीएस ना बढ़ा के यहाँ इंटरेस्ट रेट हाइक करी ही नहीं, एकदम मार्केट के अंदर पंप आ गया, तो आपका स्टॉप लॉस तो हिट होगा ही होगा, साथ ही आपकी बाइंग भी छूट जाएगी। तो सबसे बेस्ट आइडिया क्या है कि बिटकॉइन को अगर आप यहाँ पे शॉर्ट कर रहे हो तो एक दूसरे कॉइन को लॉन्ग भी आप करके यहाँ पे बैठो। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर बिटकॉइन की डोमिनेंस अभी काफी बड़ी हुई है, डोमिनेंस भी एक रेजिस्टेंस लेवल पर है, तो बहुत हायर चांसेस हैं कि अगर बिटकॉइन के अंदर क्रैश नहीं भी आता है तो डोमिनेंस की वजह से बिटकॉइन साइडवेज यहाँ पे जाता हुआ देखें एंड ऑल्ट कॉइन्स के अंदर वहां पे रैली आएगी। तो यहाँ पे अगर आप बिटकॉइन को बेसिकली शॉर्ट कर रहे हो, आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड या फिर twenty nine thousand five hundred dollar के आसपास का, तो आप यहाँ पे साथ ही साथ लॉन्ग कर सकते हो मैटिक कॉइन को या फिर आप किसी और कॉइन को लाइक बीएनबी को आप यहाँ पे लॉन्ग कर सकते हो जो कि अच्छा यहाँ पे परफॉर्म कर चुका है, या फिर आप पोल्का डॉट को भी लॉन्ग करने जा सकते हो। एंड कोई भी अच्छा प्रोडक्ट जो यहाँ पे ट्रेंडिंग में चल रहा हो, अगर मैं कॉइन मार्केट करके ऊपर जाके देखूँ यहाँ पे तो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जिसके भी इवेंट्स आपको दिखेंगे कॉइन मार्केट का लेकर वेबसाइट है जहाँ पे कॉइन्स के जितने भी क्रिप्टो करेंसीज हैं सब इवेंट आते हैं। अगर यहाँ पे मैं आपको चेक करके दिखाऊं तो जो भी इवेंट्स आपको देखना हो कि जिन इन कॉइन के बहुत अच्छे इवेंट चल रहे हैं टॉप हंड्रेड के अंदर अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको मैटिक कॉइन शायद देखने को मिले, यहाँ पे मैटिक कॉइन आपको देखने को मिल जाएगा मैटिक कॉइन के, क्योंकि इवेंट है इस मंथ के लास्ट में, तो उसके हिसाब से पॉलीगॉन मैटिक को यहाँ पे बेसिकली बाया करा जा सकता है या फिर पॉलीगॉन मैटिक को लॉन्ग करा जा सकता है और बिटकॉइन के अंदर यहाँ पे शॉर्ट करा जा सकता है। इस तरीके से यहाँ पे हमें एक हेज ट्राई करना है। अब होगा क्या, इन दोनों से एक स्टॉप लॉस हमारा हिट होगा और एक टारगेट हिट होगा। जो स्टॉप लॉस हिट होता है वो इतना ज़्यादा लॉस हमारा नहीं होगा, लेकिन हमें टारगेट यहाँ बड़ा मिल सकता है क्योंकि ये जो बड़ा मूव आएगा वो आएगा यहाँ पे Fomc Meeting के बाद, एंड उसके बाद जो मूव आता है हमने देखा है कि काफ़ी बड़ा होता है, वो आपको बड़ा प्रॉफिट देगा। आपका वहाँ पे जो स्टॉप लॉस लगा होगा, जो स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा वो भी वहाँ पे रिकवर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप हेज कर सकते हो। मैं पर्सनली यही कर रहा हूँ। अभी मैंने यहाँ पे मैटिक को बेसिकली लॉन्ग करूंगा इस एरिया से। अगर मैटिक यहाँ पे आके ग्रीन कैंडल देता है तो मैं यहाँ से मैटिक को लॉन्ग करूंगा एंड यहाँ पे अगर कोई प्रॉपर रिजेक्शन मिलता है डेली चार्ट के अंदर बिटकॉइन के अंदर, जो अभी यहाँ पे आप देख रहे हो ये कैंडल बन रही है, अगर ये ऐसे ही रेड क्लोज होती है तो यहाँ से मैं बिटकॉइन को शॉर्ट कर दूंगा डेली चार्ट को देखते हुए। ये मेरी स्ट्रेटजी है अभी के लिए, अभी मैंने करा नहीं है। ये दोनों कंडीशन अगर अप्लाई होती हैं तो मैं ये दोनों चीज़ें यहाँ पे कर दूंगा। उसके अलावा हम बात करें बिटकॉइन के शॉर्ट टर्म चार्ट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रॉस ओवर हो रखा है। ओवरऑल दिखा रहा है कि एक शॉर्ट टर्म पंप शायद हमें यहाँ से देखने को मिल जाए, अगर कोई ग्रीन कैंडल यहाँ पे बनती है तो हो सकता है एक और पंप हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर लें बिटकॉइन के अंदर। बट अगेन शॉर्ट भी आपको तभी करना है बिटकॉइन को जब डेली चार्ट के अंदर ये रेड कैंडल कुछ इस टाइप की क्लोज होती है, रेजिस्टेंस पे एक हैमर बनती है, इन्वर्टेड हैमर बनता है, तो आप यहाँ से शॉर्ट कर सकते हो। तो अदरवाइज अभी पहले से पहले करना और ज़्यादा रिस्की हो जाएगा, या फिर या फिर Fomc Meeting के जस्ट पहले आप कर सकते हो, उसके हिसाब से प्राइस एक्शन देखते हुए। बाकी बात करें इथेरियम के बारे में, तो इथेरियम का सपोर्ट लेवल अभी यहाँ पे 1715 के आसपास का सपोर्ट है। अगर प्राइस यहाँ पे गिरता है और यहाँ पे अच्छा सपोर्ट लेता है तो एक बाय बन सकता है शॉर्ट टर्म वाला। मैटिक कॉइन का भी वही एरिया मैंने आपको बताया, यहाँ पे बीएनबी कॉइन को लेके भी two three hundred twenty eight dollar के आसपास का सपोर्ट एरिया है। एंड then फिर गाला कॉइन आ जाता है जहाँ पे हमने बाय भी करा था। गाला कॉइन को अगर आप बाय करने का इस समय पे देख रहे हो तो ये एक ट्रेंड लाइन यहाँ बन रही है। अगर ये ऊपर की साइड ब्रेक होती है, जो कि आप बुल फ्लैग की तरह यहाँ देख सकते हो, ऊपर की साइड ब्रेकआउट आता है तो गाला के अंदर एंट्री बन सकती है, अदरवाइज इसके अंदर अभी एंट्री नहीं बनेगी। सीएफएक्स कॉइन का भी एक सपोर्ट लेवल पे यहाँ पे प्राइस है, यहाँ पे आके प्राइस अगर अच्छा सपोर्ट लेता है तो बाय बन सकता है, स्टॉप लॉस जस्ट नीचे लगा के। एंड सीएफएक्स के अंदर वॉल्यूम भी अच्छी आ रही है तो एक ज़्यादा बेटर बाय रहेगा। नेक्स्ट है पोल्का डॉट। पोल्का डॉट ने ट्रेंड लाइन को यहाँ पे तोड़ दिया है, अभी फिलहाल इसके अंदर बाय नहीं बनेगा, कहीं यहाँ पे गिर के आता है प्राइस तो जाके बाय बनेगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें हम यूएस की मार्केट के इंडेक्स के बारे में, एस एम फाइव के बारे में, तो एक ट्रेंड लाइन है। अगर आपको यहाँ पे कंफर्म करना है कि बिटकॉइन का पंप ये रियल है, कंफर्म ऊपर जाना है, तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो ट्रेंड लाइन है ये ब्रेक हो ऊपर की साइड। अगर ये ऊपर की साइड ब्रेकआउट यहाँ पे हो जाती है एंड ये लेवल जो आपको दिख रहा है चार हज़ार सत्रह पॉइंट सेवेंटी थ्री डॉलर के आसपास का, ये लेवल टूट जाता है ऊपर की साइड, तो डेफिनेटली यहाँ पे एक कंटिन्यू पंप आएगा यूएस की मार्केट के अंदर एंड वो मार्केट को, क्रिप्टो मार्केट को भी डायरेक्टली पॉजिटिवली इंपैक्ट यहाँ पे करेगा। एंड फिर आपको पता ही है बुल रैली की स्टार्टिंग हमारी होने जाएगी। बाकी ओवरऑल मार्केट मैंने आपको बता दिया, Fomc Meeting या फेडरल मीटिंग हम बोल सकते हैं, उसके ऊपर टोटली डिपेंड है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है। इस मीटिंग के अंदर बहुत बड़ा डिस्कशन यहाँ पे होना है जो कि मार्केट को डायरेक्टली यहाँ पे इंपैक्ट करेगा। जो डिस्कशन होगा वो सब अपडेट मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर रेगुलरली शेयर करता रहूंगा, टाइमिंग वगैरह सब कुछ। उसके लिए आप रेगुलर चैनल को फॉलो करके रखो, सारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। लिंक आपको एक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, वहाँ पर मेरे सारे चैनल के लिंक होंगे। साथ ही साथ आप वीडियोस को रेगुलर देखते रहो। आज की वीडियो में बस ये अपडेट था। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो आप कमेंट्स के अंदर पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।